कि बाप भी अगर खड़ा हो बीजेपी से तो उसको नहीं जितवाना है कि पूरी दाल ही काली है, पूरा democracy हाईजेक्ड। तो सरकार इलेक्शन कमीशन को पंगु बनाए हुए। हम लोग बार बार कह रहे हैं कि ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है, ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है। अगर बिना किसी कारण के इलेक्शन कमीशन ने रिजाइन दिया है तो इसका मतलब समझो अंदर कुछ ना कुछ दाल जो है ना पकड़ा है, कुछ ना कुछ हेराफेरी की तैयारी चल रही है। भारत की लोकशाही को हाईजेक कर लिया गया है। अगर इतना प्रचंड आपको कॉन्फिडेंस है कि चार सौ पार हमको होगा तो, तो बैलेट पेपर से भी हो जाएगा। मोदी साहब बहुत खतरनाक है भैया, तानाशाही राजतंत्र आ गया है। One nation one election one leader, एक राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हुआ वही सबको जो है नस्तनाबूद करेगा। एक गारंटी है मोदी जी का परमानेंट है, मुझसे सहमत कि अगली बार सरकार आएगी तो सौ करोड़ लोगों को पांच किलो अनाज मिलेगा, ये ये पक्की गारंटी। अभी अस्सी करोड़ था ना, इक्यासी करोड़, ठीक है, तो अब सौ करोड़ को जो है ना पांच किलो अनाज पे रखा जाएगा। आप लोग का जो कोट टाई पहन के घूम रहे हैं ना अभी, वो सब उतर जाएगा। मोदी जी जिसको गाली देते हैं कि चोर है, अगले दिन बीजेपी में शामिल हो जाता है और सफेद कुर्ता पजामा पहनाए कहते हैं बहुत बढ़िया है,
मुख्यमंत्री बना देते हैं सर।
पर इलाज क्या
मुख्यमंत्री बना। कि हिंदू राष्ट्र आ रहा है, अम्बेडकरवादी और समाजवादियों के कंधे पे चढ़ के आ रहा है हिंदू राष्ट्र।
से जो चुनाव आयुक्त हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया और कोई रीजन अभी तक पता नहीं चला, ना सरकार की तरफ से आया है ना चुनाव आयोग की तरफ से कोई रीजन बताया गया। आखिर वजह क्या है सर?
वजह क्या, जो हम लोग की शंका थी वो सही साबित हो रहा है कि पूरी दाल ही काली है, पूरा democracy हाईजेक्ड है।
हम्म। हम्म।
कि जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन कमिश्नर के अपॉइंटमेंट के लिए प्राइम मिनिस्टर होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे, सरकार ने अध्यादेश ला के उसको टर्न डाउन कर दिया। इसका मतलब क्या था कि लॉ मिनिस्टर होंगे और प्राइम मिनिस्टर होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन।
हम्म। हम्म।
तो किसी भी कंडीशन में अगर नोट ऑफ डिसेंट अगर देता है लीडर ऑफ अपोजिशन तो तभी दो एक से जीत जाएगा।
हम्म।
तो सरकार इलेक्शन कमीशन को पंगु बनाए हुए है। लवासा का नाम आपने सुना होगा, उनको भी हटाया गया था। और जो टेंशन अंदर हम लोग बार बार कह रहे हैं कि ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है, ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है, और ये एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बन चुका है।
हम्म।
तो अगर बिना किसी कारण के इलेक्शन कमिश्नर ने रिजाइन दिया है तो इसका मतलब समझो अंदर कुछ ना कुछ दाल जो है ना पकड़ा है, कुछ ना कुछ हेराफेरी की तैयारी चल रही। और जो भेल जहाँ पे बनता है, जहाँ पे ईवीएम, वहाँ पे जो उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में है वो बीजेपी के ऑफिस बेरर रहे हुए हैं, बीजेपी के लोग हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब है ना कि हेराफेरी चल रही है और अंदर कुछ टेंशन हुआ होगा ईवीएम के सवाल पर और फोर्स किया गया हो कि तुम रिजाइन करो,
मतलब इस्तीफा लिया गया है।
एकदम फोर्स किया गया होगा कि तुम रिजाइन करो, और क्योंकि गड़बड़ है मामला। इसलिए कह रहा हूं कि भारत की लोकशाही को हाईजेक कर लिया गया है। लोगों को आना पड़ेगा, सवाल उठाने पड़ेंगे, बहस करने पड़ेंगे, प्रदर्शन करना पड़ेगा।
हम्म। सर सीट्स जो तीन सीटें होती है, एक तो पहले से ही खाली थी, एक ये कल खाली होगी, अब अकेले चुनाव आयोग बचे हैं जो चीफ है, आप कैसे इलेक्शन करा पाएंगे?
अब देखिए ना पूरा, इसलिए तो कह रहा हूँ क्राइसिस है ना, कैसे इलेक्शन होगा और इलेक्शन कमीशन पर किसका दबाव है?
हाँ।
उस इलेक्शन कमिश्नर को जाके उस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहना चाहिए खुल के कि नहीं तो इतिहास आपको माफ नहीं करेगा। जो आम जन, जो लोग
तो इधर भी कैमरा लगा
हम्म।
जो लगातार लड़ते रहे सड़क पे और जो लोग सवाल उठाते रहे कि democracy में गड़बड़ है, यहाँ पे इसकी डकैती हो रही है वोट की, तो अगर आप रिजाइन दे रहे हैं या आपको रिजाइन दिलवाया जा रहा है तो आपको प्रेस वार्ता के, हम लोग बोल रहे हैं ना भाई सरकार जितना भी दमनकारी हो, हमारे जैसे कुछ एक्टिविस्ट है ना देश में जो सवाल उठा रहे हैं लगातार ईवीएम के सवाल पर, ईवीएम के उपयोग पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
दुनिया के कोई डेमोक्रेसी जो सबसे वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है वहां भी ईवीएम नहीं है। अगर इतना प्रचंड आपको कॉन्फिडेंस है कि 400 पार हमको होगा ही, तो वो तो बैलेट पेपर से भी हो जाएगा मोदी साहब।
हम्म। पर लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरनाक है सर ये देखिए।
बहुत खतरनाक है भैया, तानाशाही राजतंत्र आ गया है। One nation one election one leader, एक राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हुआ वही सबको जो है नस्तनाबूद करेगा पूरा।
हम्म।
सारी संवैधानिक संस्थाओं को एक तरह से डिफंक्ट बनाया जा रहा है। आज तक एक बात बताओ, लोकसभा में लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, नाम सुना है? नहीं है। लीडर ऑफ ऑपोजिशन आज तक नहीं है, पांच साल बीत गया, अब चुनाव आ गया। तो सोच लीजिए देश की क्या हाल है। और मैं तो इलेक्शन कमीशन जो रिजाइन किए हैं उनको मैं आप लोगों के माध्यम से रिक्वेस्ट करूंगा कि जनता के सामने आए और सही बात बताएं कि क्या हुआ, किसके दबाव में रिजिग्नेशन हुआ है, क्योंकि इंडिपेंडेंट बॉडी है, संवैधानिक संस्था है, वो तो सरकार के अंडर में है नहीं, लेकिन सरकार ये हर चीज को हाईजेक कर रही है।
हम्म।
इलेक्ट्रो आप मांग रहे हैं कि सत्तर साल का हिसाब दे कांग्रेस, कहते हैं ना, मैं कांग्रेस का प्रवक्ता नहीं हूँ, प्रवक्ता लोग बोल ही रहे होंगे, लेकिन जो सत्तर साल का आप हिसाब मांग रहे हैं तो अभी तो कितना हुआ, उन्नीस से लेकर चार पाँच साल हुआ है, तो इलेक्ट्रोल बॉन्ड का हिसाब देने में क्या दिक्कत हो रही है?
हम्म।
हम्म? इलेक्ट्रो
कह रहे समय कम दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, चार महीने और चाहिए अभी।
अभी आप बोलिए कि सीआई के वेबसाइट पे क्या है, एक क्लिक मारूंगा यहाँ बैठे बैठे, वहां से ही पता लग जाएगा।
हम्म।
नासा पे क्या चल रहा है पता लग जाएगा। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंटरनेट के ज़माने में अड़तालीस करोड़ खाता धारक हैं
एसबीआई के।
जी, सारे के आंकड़े हैं, और चौवालीस हजार बॉन्ड के आंकड़े आपके पास नहीं है। ये मजाक है।
हम्म।
इंटरनेट के ज़माने में सारे आंकड़े तो एक बार क्लिक मारे बटन फट से निकल जाएगा।
हम्म।
लेकिन जो सवाल हम लोग उठा रहे हैं कि देश के भगोड़े जो हैं, आम जनता का पैसा लेकर जो भाग गया विदेश में, वो लोग भी पॉलिटिकल पार्टी को चंदा दिया है।
हम्म।
क्योंकि इलेक्शन के पहले ये भंडा फूटेगा तो हंगामा होगा।
हम्म।
नीरव मोदी, मेहुल चोकसी और तमाम जो ललित मोदी, किस किस को चंदा दिया, विजय माल्या, तो जब क्लियर कट आएगा तो पब्लिक के सामने आएगा, पब्लिक का पैसा लूट के गया, उसमें से इस पार्टी को इतना दिया। इसीलिए वो दिखाना नहीं चाह रही है। करे तीस जून, तीस जून का क्या मतलब है कि नया सरकार आ जाएगा तब तो रफा दफा हो जाएगा।
हम्म।
ग्यारह तारीख को कंटेम्प्ट पिटीशन है, सुप्रीम कोर्ट को एकदम एकदम स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए, कहना चाहिए दो दिन के अंदर एसबीआई के चेयरमैन को हाजिर करो यहाँ पे आंकड़ों के साथ।
हम्म।
अब सुप्रीम कोर्ट की प्रतिष्ठा भी दांव पर है,
हम्म।
क्या मजाक बना दिया कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में? अगर आप कुछ नहीं लेंगे, चार महीने का टाइम ही दे देंगे, तब तो इसका मतलब क्या रहा फिर? जी
तो अब क्या होगा सर इस पूरे मामले में?
भाई, अब हम क्या बताएं क्या होगा।
हम्म।
हम लोग तो अन्याय के खिलाफ आंदोलनकारी हैं, सवाल उठाएंगे, सवाल खड़े करेंगे।
हम्म।
बाकी लीडर्स लोग वो सवाल खड़े करें ना, पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स।
नहीं, ये जो मोदी जी डिजिटल डिजिटल करते हैं, इसकी तो हवा निकल गई है भाई।
हाँ, निकल गई ना, इसका मतलब सब फरेब था।
हम्म।
वो मैं इंटरव्यू सुना था कि प्रधानमंत्री बनने से पहले कि विदेश में जो टैक्स हेवन वाला जो मामला है ना, कि टैक्स चुरा के वहाँ रहते हैं सब, उसको लेकर आएंगे और जितने ईमानदार सरकारी बाबू लोग हैं उनको उसमें से 10-15% उनको बोनस इनाम के रूप में देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बोले थे मोदी जी, इंटरव्यू में दिखा सकता हूँ।
हम्म।
कहाँ गया? ये तो गप्पा झूठा सरकार है।
तो सुप्रीम कोर्ट इसमें टाइम देगा या फिर क्या?
अब तो सुप्रीम कोर्ट को तय कर रहा है भाई, एक ऑर्डर पास करें, जब रात में 12 बजे जब पत्रकार का, गोदी पत्रकार का आप सुनवाई कर सकते हैं, तो इतना पूरे दुनिया की नजर है भारत के डेमोक्रेसी के ऊपर क्या चल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो आपको किससे डर है? Supreme chief justice of India को किससे डर है?
मामला बड़ा है ना सर, ये चुनावी बॉन्ड का बहुत बड़ा मामला बताया जा रहा है।
हाँ, तुम कह रहे हैं ना चोर लोग भी चंदा, उसमें कोई टेररिस्ट भी दिया हुआ, कौन ठीक है,
हाँ। हाँ, कोई भी दे सकता है उसमें तो।
कोई भी दे सकता है।
हम्म।
तो ये तो नाम जब खुल जाएगा तो भंडाफोड़ हो जाएगा ना। इसकी कौन कौन किसको दिया, चोर चोर मौसेरे भाई तो नहीं है
सर 18 से अब तक लग गया सुप्रीम कोर्ट को सुनवाई में करने में, इतने समय लग गया। ये तो संदिग्ध।
भाई। सुप्रीम, मैंने क्या कहा आपको कि सुप्रीम कोर्ट की प्रतिष्ठा भी दांव पर है, एसबीआई की प्रतिष्ठा भी दांव पर है।
हाँ। हम्म।
सबसे बड़ा बैंक है इस देश का, 48 करोड़। आप जानते हैं सोना महंगा क्यों हो गया है, बताइए आप मुझे।
हम्म।
धीरे धीरे बैंक पर ट्रस्ट खत्म होते जा रहा है।
लोगों का।
हाँ, पैसा निकाल के सोना खरीद रहा है, तो एसबीआई का कहीं भट्टा ना बैठ जाए इस चक्कर में। जी,
एक नहीं, मोदी जी की गारंटी चल रही है देश में सर।
एक गारंटी है मोदी जी का, परमानेंट है, मुझसे सहमत हूँ कि अगली बार सरकार आएगी तो 100 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज मिलेगा।
हम्म।
ये ये पक्की गारंटी। अगली बार सरकार आई तो 100 करोड़, अभी 80 करोड़ था ना,
हम्म। हम्म।
इक्यासी करोड़ पैंतीस लाख है।
81 करोड़,
पच्चीस करोड़ पच्चीस करोड़ को गरीबी रेखा से ऊपर उठा दिया।
ठीक है, तो अब 100 करोड़ को जो है ना 5 किलो अनाज पे रखा जाएगा। आप लोग का जो कोट टाई पहन के घूम रहे हैं ना अभी, वो सब उतर जाएगा।
हम्म। सर आरटीआई के दायरे में भी नहीं रखा गया चुनावी बॉन्ड को, ये तो पहले से ही।
अरे पीएम केयर फंड आरटीआई के दायरे में नहीं है, पता है आपको क्यों है?
हम्म।
इसका मतलब कि कहीं ना बेईमानी हो रही ना। ये तो नेता लोग जो है उन लोग को हंगामा घेर देना चाहिए था, सड़क पूरा संसद घेर देना चाहिए था। नेता लोग तो सीबीआई भी से डरा हुआ है, खासकर हमारे दलित नेता लोग।
हम्म।
उसको किस बात का डर, किस बात का डर है भाई? पब्लिक का पैसा लूटा जा रहा है, है ना? मजाक बना कर डेमोक्रेसी का रख दिया है। यही दिल्ली यूनिवर्सिटी में जहां हम लोग खड़े हैं, आप नहीं देख रहे हैं किस तरह का कानून चल रहा है।
हम्म।
नेता सबकी आवाज आ रही, खाली मुझे सीएम बना दो, पीएम बना दो, तो पीएम बनेगा क्या करोगे? गाजर गाजर काटोगे, मूली काटोगे?
किसके ऊपर निशाना है?
लेकिन सर मोदी जी ने कहा था कि काला धन वालों की सूची मेरे पास है सभी की, मैं उजागर कर दूंगा उसको, मोदी जी ने कहा था। लेकिन एसबीआई का जो है डाटा नहीं दे रही है।
नहीं नहीं, काला धन उजागर कर देंगे, सब बीजेपी में शामिल हो जाएंगे, जाके वहां पे वॉशिंग पाउडर में ढूलेगा इसे बीजेपी का, सब सफेद हो जाएगा।
सबको पता कौन
ये कोई छुपा हुआ है? जितने भ्रष्ट बेईमान लोग मोदी जी जिसको गाली देते हैं कि चोर है, अगले दिन बीजेपी में शामिल हो जाता है और सफेद कुर्ता पजामा पहनाए कहते हैं बहुत बढ़िया है,
हम्म।
मुख्यमंत्री बना देते हैं सर।
तो पर इलाज क्या है सर इन सब चीज़ों का?
मुख्यमंत्री बना दे। अब मैं कोई साधु थोड़ी हूँ, democracy है, जो वोट आ रहा है रास्ता दिखा सकते हैं कि बीजेपी को हराने के लिए वोट आलतू फालतू पार्टी को मत दो, जो जहां उसको हरा सकता है, हुमच के कहते हैं ना, हुमच के थोक भाव में इतना वोट दो कि ईवीएम हेरा फेरी भी करे ना तब भी जो है ना हार जाए बीजेपी।
हम्म। रास्ता तो दिखा सकते हैं ना आप। हम्म। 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 तो वोट दे के क्या करो, नेता चले जाएंगे ना फिर। देखिए नेताओं को कैसे रोकोगे आप?
सर सर मोदी जी तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास।
तो मिल गया ना आपको, मोबाइल ले घूम रहे हैं ना, यहाँ पकौड़े बेचे जा रहे हैं ना यूनिवर्सिटी में,
हम्म।
बेचे जा रहे हैं ना, तो दस साल में आपका भी विकास हो गया। इतने सारे लोग मोबाइल लेके वीडियो बना रहे हैं, इनका रोजगार तो इससे चल रहा है, यूट्यूब से चल रहा है। ये मोदी सरकार की मेहरबानी कोई थोड़ी है, ये तो यूट्यूब की मेहरबानी कि इतने लोग का दाल रोटी चला रहा है।
नहीं ठीक है सर, आपकी बात मान लिया जाए, वोट दे दिया जाए, लेकिन जो जीत कर चले जाते हैं सांसद विधायक, उनका क्या इलाज है फिर?
इसको भी बंद करने के चक्कर में हो।
ऐसा है, अब किसका क्या इलाज है?
हम्म।
बहिष्कार करो नेताओं का। हम तो उस दिन शपथ दिलवाए थे ना कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में, क्या शपथ दिलवाए थे कि बाप भी अगर खड़ा हो बीजेपी से तो उसको नहीं जितवाना है, उसके खिलाफ प्रचार करना है पैसा खर्चा करके।
हम्म। हम्म।
हमारा समाज जो है ना जात के नाम पे भाग जाता है, उसको ये पता नहीं कि एक जात का एक एमपी बनाता है और नीचे से पैंट उतार दे रहा है उसका।
हम्म।
स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी नौकरी रोजगार सब खत्म हो रहा है, सब खत्म हो रहा है। इन नेता के मुंह में जबान है, सड़क पे कौन लड़ रहा है? सड़क पे एक्टिविस्ट लड़ रहे हैं ना।
हम्म।
कि इसलिए समाज को आगाह कर रहे हैं कि बाप मतलब बाप मैं कह रहा हूं, अपना भाई बाप भी बीजेपी आरएसएस की तरफ जाए तो उधर उसके खिलाफ प्रचार करना है, समझे? मैं राही मासूम रज़ा का नाम सुने आप?
हम्म।
हम्म? मुनीस रजा यहाँ वाइस चांसलर थे, राही मासूम रजा दोनों सीपीआई में थे, फादर कांग्रेस में थे आजमगढ़ में, अपने फादर के खिलाफ वो कैंपेन करते थे, एक ही घर में खाना खाते थे और कैंपेन करते थे फादर के खिलाफ।
हम्म। हम्म। तो अब तो बाप बेटा सभी जा रहे हैं ना बीजेपी में।
तो जा रहे हैं तो जिनको जाना है जाए, लेकिन एक बार बताओ ना, सब लोग जा रहे हैं तभी ऑपोजिशन में इतने वोट तो मिल रहे हैं ना भाई।
हम्म।
मध्य प्रदेश में कांग्रेस को चालीस परसेंट वोट मिला ना, राजस्थान में वोट मिले ना, सौ परसेंट थोड़ी जा रहा।
हम्म।
अगर नेता बिकाऊ है, हमें टिकाऊ नेता चाहिए, ईमानदार नेता चाहिए।
हम्म।
हमारा पर्स देखो, इसमें एक रुपया होगा अभी, आओ सीबीआई वाला आओ।
अब पार्टी की पार्टी जो जा रही है,
तो, तो जनता तय करे ना, लोग तय करे। अब नीतीश कुमार जी गए, नीतीश कुमार जी का हाल तो बसपा से भी खराब होने वाला है।
हम्म।
बसपा में कम से कम चलिए बहन जी अपना चाहे जितना सीट आए जितना वोट आए, आकाश है, उनका हालत तो पार्टी ही खत्म होने वाला नीतीश के कुमार का।
हम्म। भविष्यवाणी हो रही है।
नहीं, भविष्यवाणी खत्म होने वाला। कौन है सेकंड इन कमांड, कौन है, कौन चलाएगा संगठन, ऑर्गेनाइजेशन कहाँ है?
अरे बसपा का तो कम से कम ऑफिस है ना भारत भर में, वो पार्टी चले ना चले जो मर्जी है करे, ऑफिस तो है, कार्यकर्ता तो है।
हम्म। 2024 में किसको दे जनता वोट?
वो इंडिया को, हाँ इंडिया इधर उधर वोट देने का मतलब है फालतू का जो है ना अपना कुल्हाड़ी लेके अपने पाँव काट रहे हैं।
इंडिया गठबंधन।
मायावती जी उसमें तो नहीं है।
नहीं है तो कोई बात नहीं, मत दीजिए उसको वोट, मत दीजिए।
हम्म।
वो वोट कहाँ जीतेंगे बताइए मुझे। दस उन, हमको तो छोड़िए, हम आम जनता, हम लोग तो बोल देते हैं मुंह पे, उनके सांसद सब भाग गए।
कह रहे हैं जी।
रितेश पांडे कहाँ गए?
निकाल दिया कहा जा रहा है।
हम्म।
अरे निकाल क्या दिया, सबको पता है कि चुनाव हार जाएंगे, जाए कोई बीजेपी में भाग रहा है, कोई सपा में भाग रहा है, कोई, कोई अपना अपना फ्यूचर सब सिक्योर कर रहा है।
पर कहा तो ये भी जा रहा ना कांग्रेस भी नहीं जीतेगी।
अच्छा भाई इंडिया मैंने कहा, कांग्रेस नहीं कहा।
हम्म।
इंडिया में कांग्रेस नहीं है,
मेन पार्टी तो वही है ना थी।
है ना, तो डीएमके है, आरजेडी है, सपा है,
यूपी की बात करिए सर, अखिलेश क्या मजबूत हुए?
है?
अखिलेश यूपी में।
नहीं नहीं, विधानसभा चुनाव का रिजल्ट तो आ गया पिछले बार, कौन मजबूत हुआ आप तय कर लीजिए, मुझे क्या कहना।
लेकिन सर कांग्रेस के तो सांसद रोज जा रहे हैं बीजेपी, पचौरी जी चले कल।
तो सब जाएंगे ना, आना जाना लगा रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, ये चलता रहता है। कोई इनडायरेक्ट बीजेपी को समर्थन कर रहा है, कोई डायरेक्ट कर रहा है, कोई भाग रहा है, कोई भा-, नहीं भाग रहा है। कुछ लोग तब भी टिके हुए हैं ना। कमलनाथ भाग रहे थे, दिग्विजय सिंह तो नहीं भागे।
हम्म।
तो आना जाना तो लगा रहेगा। अब सवाल जनता को तय करना है कि एक तरफ मैं ये कह रहा हूँ, बार बार सुनिए, कि आरएसएस बीजेपी ये कह रही है बात कि सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, तो उसके लिए हिसाब से तो ठीक कह रहा है, क्योंकि उसको बनाना था जनऊ राष्ट्र बनाना था, ब्रह्म राष्ट्र बनाना था। लेकिन अगर मैं कहूं कि सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ तो मेरे जैसा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। सत्तर साल में ये हुआ कि हमारे दादा दादी मजदूर थे और मैं हिंदू कॉलेज में प्रोफेसर हूँ, ये हुआ। अगर दलित कहे कि नहीं हुआ तो दलित मिडिल क्लास का फॉर्मेशन कैसे हुआ, मिडिल क्लास बना कैसे, नौकरियां कैसे मिली, को, कोट टाई पहन कर घूम रहे हैं, कैसे आया?
पर ये जनता तो नहीं समझ रही ना सर।
नहीं समझ रही तो जाने जनता। हम तो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने बच्चों के स्कूल की बात करो, रोजगार की बात करो। ये देखो बिहार में हम बार बार कह रहा हूँ ना कि हिंदू राष्ट्र आ रहा है, अम्बेडकरवादियों और समाजवादियों के कंधे पर चढ़ के आ रहा है हिंदू राष्ट्र। बिहार में देखो सीट अलायंस में पाँच मिलेगा, चार मिलेगा, तीन मिलेगा चल रहा है।
हम्म।
किसी नेता से अभी पूछे हैं कि तुम्हारे पास एजेंडा क्या है, क्या वैकल्पिक एजेंडा है, क्या एजुकेशन पे करोगे, क्या एम्प्लॉयमेंट पे करोगे, क्या प्राइवेटाइजेशन पे करोगे, कोई आवाज़ आ रही कहीं से? ये दलित सब खाली सीट एडजस्टमेंट में लगा हुआ, हमको एमपी बना दो, पीएम बना दो, सीएम बना दो। समाज क्या, समाज तय करेगा ना कि तुम्हारा बच्चा भीख मांगेगा, मजदूरी करेगा, कि तुम्हारा बच्चा पढ़ेगा, नौकरी करेगा, तो समाज को तय करना है ना। एजेंडा सेटिंग होगी ना। हम लोग एजेंडा सेट कर रहे हैं, समाज को सुनना है सुने, नहीं सुनना मत सुने।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।